Start being creative to stop all addictions. बहुत सारे addictions हैं, किसी को सिगरेट का है, किसी को ड्रिंक करने का addiction है, जो हार्मफुल या हार्ड ड्रिंक्स होते हैं उनको ड्रिंक करने की बात हम कर रहे हैं, और किसी को गाली देने की आदत पड़ गई है। ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं लोगों की लाइफ में, बहुत सारे addictions हैं जो गलत हैं। गलत संगत की आदत पड़ गई है, गलत कंटेंट देखने की, पॉर्न देखने की आदत पड़ गई है। तो आपको कैसे इन चीज़ों को कंट्रोल करना है Creative होकर। देखिए, गलत आदत में इंसान क्यों जाता है? क्योंकि जब ड्रिंक करता है, सिगरेट पीता है, तो एक अलग तरह का pleasure दिमाग में क्रिएट होता है, एक dopamine create, dopamine is a hormone, जो happy हार्मोन होता है वो क्रिएट होता है। तो जब हम सिगरेट पी रहे होते हैं, शराब पी रहे हैं, तो dopamine रिलीज होता है जो कि happy हार्मोन है, instant pleasure वो आपको देता है, और वो एकदम से बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, थोड़ा नहीं होता है। तो आप जब बैड habit में हैं या गलत काम आप कर रहे हैं, इंस्टेंट dopamine रिलीज हुआ आपका और आपको बहुत अच्छा फील हुआ, और आप धीरे-धीरे वो काम करना चाहेंगे, आप नशा करना चाहेंगे, सिगरेट पीना चाहेंगे, वो डोपामिन री प्रोड्यूस करना चाहेंगे। लेकिन उसका एक नुकसान, एक ड्रॉबैक क्या है कि ये जो dopamine प्रोड्यूस हो रहा है ये धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा और एकदम इसका लेवल भी गिरता है। जैसे अभी एकदम ऊपर गया, आपने सिगरेट पिया और बाद में एकदम गिरेगा और आप एकदम थकान फील करेंगे, तो यहाँ आपको बहुत बड़ा नुकसान होगा। फिर से आपका dopamine रिलीज करने का मन होगा, फिर सिगरेट पीने जाएंगे। तो धीरे धीरे आपने देखा होगा जो एक सिगरेट पीता है वो चेन स्मोकर बन जाता है, एक के बाद एक सिगरेट उसको पीने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ज़्यादा बार वो dopamine रिलीज करवाएगा, एकदम लेवल गिरेगा, वो एकदम उठाएगा, एकदम निराश हो जाएगा, फिर एकदम happy हो जाएगा। उसके अलावा दो तरह से हमारे यहाँ पे हमारी बॉडी में dopamine रिलीज होता है, एक कंजप्शन से और एक क्रिएशन से। तो कंज्यूम तो हार्ड ड्रिंक्स किए और सिगरेट्स कंज्यूम किए आपने, बैड फूड या जंक फूड भी अगर आपने कंज्यूम किया उससे dopamine रिलीज हुआ। दूसरा dopamine रिलीज होगा क्रिएशन से, जब आप कुछ Creative काम करते हैं, आपको ड्राइंग पेंटिंग करने में मज़ा आता है, आप ड्राइंग पेंटिंग बना रहे हैं, आप बहुत अच्छा फील करते हैं जब आप पैशन को फॉलो करते हैं। आपको बैडमिंटन खेलना बहुत पसंद है, आप खेल रहे हैं, बहुत अच्छा फील करेंगे। आपको बोलना पसंद है, बहुत अच्छा फील करेंगे, बोलने का मौका मिलेगा। आपको गाड़ी चलाने का मन है, आप गाड़ी चलाएंगे, अच्छा फील करेंगे। लेकिन ये जो dopamine का लेवल होगा ये बहुत ज़्यादा नहीं होगा, क्रिएशन वाला थोड़ा होगा, फिर अगली बार टास्क रिपीट करेंगे और होगा, ऐसे करके धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा और गिरेगा नहीं, मेंटेन्ड रहेगा। तो अब हमें क्या करना है, जो हम कंजप्शन से dopamine रिलीज की habit बना चुके थे, एक addiction हमने बना लिया था, उसको छोड़ के हमें क्रिएशन की तरफ आना है। हमें अपनी क्रिएटिव पावर्स को यूज़ करके कुछ क्रिएट करने में अपना ध्यान लगाना है, ताकि वहाँ से dopamine हमें मिले, हमें वहाँ से हैप्पीनेस मिले, जो कि कम होगी शुरू में लेकिन लास्टिंग होगी, मेंटेन्ड रहेगी और एकदम कभी गिरेगी नहीं। और कंजप्शन से जो हो रही थी वो एकदम गिरती भी है और मेंटेन्ड भी नहीं रहती, फिर से वो एक्ट रिपीट करना पड़ता है, तब जाके वो हमें फ़ायदा पहुंचाती है। तो अब हमें समझ में आया कि कैसे addiction वाला इंसान धीरे धीरे अपनी सेहत खो देता है, अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेता है, उसका शरीर खराब होने लगता है dopamine के चक्कर में। लेकिन क्रिएशन करने वाला इंसान हमेशा आगे बढ़ता जाता है, क्योंकि एक तो वो happy होता चला जाता है, प्लस अब उसके अंदर कोई स्किल डेवलप हो रही होती है, तो हैप्पीनेस और स्किल मिलकर उसको ज़िंदगी में बहुत आगे पहुंचा देती है। एक अक्षय कुमार का वीडियो था, उसमें मैंने सुना, बहुत अच्छा उन्होंने बोला कि अगर स्पोर्ट्स में आप अपने बच्चे को भेजें तो आपका बच्चा ड्रग addiction से हमेशा बचा रहेगा। तो स्पोर्ट्स एक्टिविटी से भी यही बात होती है, धीरे धीरे हल्का हल्का जब आप खेलना शुरू करते हैं, शुरू में पेन्स होते हैं, वो आप फेस करते हैं, बियर करते हैं, आपको खुशी का अनुभव होता है, वो dopamine रिलीज होता है। अब आप क्रिएट कर रहे होते हैं, आप और अच्छा खेलते हैं, और अच्छा खेलते हैं, और अच्छा खेलते हैं, वो dopamine motivation का काम करता है आगे खेलने के लिए, आगे बढ़ने के लिए और बड़ी हैप्पीनेस के लिए। तो इस तरीके से आपका pleasure जो आपको चाहिए वो addiction से ना मिलकर आप क्रिएशन से ले रहे हैं, तो आप अच्छी जगह पर अच्छी दिशा में जा चुके हैं और यहाँ से आपका ध्यान हटा रहेगा। लेकिन जो इंसान creative काम नहीं करेगा उसको यहाँ से एक बार dopamine मिला वो यहीं से लेता रहेगा। इसीलिए जल्दी से जल्दी अपने आप को डाइवर्ट कीजिए और इसीलिए बोलते हैं कि अपनी हॉबीज़ को परस्यू ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि dopamine की कमी होगी तो गलत चैनल भी ओपन हो जाएगा, हम वहाँ पर ज़्यादा प्रोन हो जाएंगे जाने की। लेकिन ऑलरेडी अगर हमारे, हमें pleasure मिल रहा है और हमारा dopamine लेवल अच्छा है, एक्सरसाइज करते हैं, हेल्दी फूड खाने से भी ये मेंटेन रहता है, ये सारी चीज़ें अगर हम करते हैं तो हम ड्रग एडिक्ट कभी नहीं बनते हैं। सारे addictions छोड़ दे, आपके छूट जाएंगे अगर आपका पूरा ध्यान क्रिएशन पे चला जाएगा, creative talents, creative abilities को यूज़ करने में जाएगा तो। Thank you so much.